तो आज हम बनाने जा रहे हैं मोमोस की जतनी या फिर सॉस जो बोले वो बहुत ही आसान है इसके लिए मैंने लाल सुखी मिर्ची ली है आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजेगा अगर वो बहुत तिखी है तो उस लीजेगा और मैंने यहां डेट टमाटर लिया है और उसम वो बॉइल उबालेंगे मैं यहां माइक्रोवेव का यूज कर रही हूँ आप ऐसे गैस पर भी उबाल सकते है और ऐसे हो जाएगी और उसके हम छिलके निकाल देंगे ऐसे बहुत ही आसानी से सब सिलके निकल जाएंगे और उसको फिर हम मिक्सी में ग्राइंड कर देंगे और इसमें नमक डालना मत भूलेगा जो मैंने दिखाया नहीं है और यह चटनी रेडी हो गई है आप ऐसे भी यूज कर सकते हो पर मैंने यहां पे उसको तरका लगाने का सोचा है तो मैंने ओईल लिया है और उसमें लसून और प्यास डालके मैं थोड़ा भूनूँगी औ थोड़ा बॉयल करूँगी क्योंकि मेरी चटनी थोड़ी पतली हो गई है तो उसको गाड़ी करूँगी थोड़ी सी और यह हो गई है मेरी चटनी और देखिए आप देख सकते कितनी अच्छी बनी है और टेस्ट भी बहुत अच्छा था आप भी बनाईएगा और मेरी चै और शेर करिए का थेंकिए